नमस्कार मैं भूमे का आपका स्वागत करती हूं देश उसाना में यहां हम लाते हैं आपके लिए ताजा खबरें जो आपके और आपके आसपास के लोगों से जुड़ी हैं आपके आवाज आपके मुद्दें हर खबर महतेपूर है तो चलेए शुरू करते हैं आज का बुलेटिन देश उसाना के साथ शुरुवात करते हैं आज ही खास सुरुख्यों के साथ NCP नेता बाबा सिद्धिकी की गोली मार कर हत्या सल्मान और दावत की मदद करने वालों को बिश्णोई गैंक की चेतावनी कहा अपना अपना हिसाब किताब रखे सल्मान खान की बढ़ाये गई सुरुख्या बिश्णोई का अगला निशाना कहीं नेता के बाद अभी नेता तो नहीं हिस्बुल्ला का इस जरायल पर हमला पांच मिसाइले नाकाम आईडेफ की सफल सुरक्षा दिवाली और छट पूजा पर रेलवे का तौफा स्पेशल ट्रेने चलेंगी यात्रियों की सुविधा के लिए डासना मंदिर पर बवाल पुलिस और यती नर्स इनहानंद समर्थकों के बीच तनातनी अलीगर में सड़कास सा चार दोस्तों की जिन्दगी चुराने वाला भयानक मंजर आया सामने चेनाई में नवाले का स्टन्ट चलती ट्रेन में सिर्फ पोल से टकराया वीडियो हुआ वारल केरल में शादी शुदा कपल की कार कुए में गिरी किस्मत ने बचाई जान एरपोर्ट पर गिरफतार हुई ग्लामरस महीला बैग में थी 38 करोड की कोकेन बाबा सिद्ध की हत्या की आरोपी शूटर की दादी का खुलासा कहा 2019 में हुआ था जेल जमानत कराने वाला कौन था पता नहीं नज़र डालते हैं हर्याना की खास खबरों की ओर नायाब सिंग सेने को मारने की मिली जान से मारने की धमकी आरोपी हुआ गिरफतार धमकी एक WhatsApp ग्रोप में दी गई थी जिसके बाद पुलिस से तुरंद कारवाई की पुलिस अदिक्षक सुमित कुमार ने बताया कि धमकी देने वाला आरोपी जीन्द काही रहने वाला है उसे गिरफतार कर लिया गया है पुलिस ने मामले को गंबीरता से लिया आगे की जाज कर रही है ताकि ऐसे कृत्यों को रोका जा सके नायाब सिंग सेनी ने इस घटना करम के बाद अपनी सुरक्षा बढ़ाने की मांगी उनका कहना है कि राजनीती में इस तरह की धमक्या किसी भी नेता के लिए परिशान है और क्या इसे राजनीती में कोई बड़ा आसर पड़ेगा हर्याणा में बीजेपी विधायक दल की बैठक नई नेता का चैन 16 अक्टूबर को हर्याणा की पंचकुला में भाश्वा विधायक दल की मेहदबून बैठक 16 अक्टूबर को आयुजित की जाएगी इस की बाश्वा नेता का चैन पाठी की मस्बूती और आगामी चुनाओं की रणीती को ध्याल में रखते हुए यह बैठक प्रदेश की राजनीतिक दिशा को प्रभावित कर सकती है इसलिए सभी की नजरें इस पर बनी हुई है पाठी के कारेकरता और समर्थकों में नई नेता प्रदेश को लेकर काफी जादा उस सहा देखने को मिल रहा है फरीदाबाद 500 रूपाई के कर्स पर हत्या मामला गंभीर फरीदाबाद में एक व्यक्ति को मात्र 500 रूपाई के कर्स के लिए जान से मार दिया गया इघटना इलाकी में तुनाओ का कारण बन गई पुलिस न बताया कि मृतक ने पैसे चुकाने की में देरी की जिसके बाद आरोपी ने उसे गंभीर परिणाम भोगतने की धमकी दे डाली जानकारी के नुसार विवाद बढ़ने पर आरोपी ने हत्या की वारदात को अंजाम दे दिया इस थानी लोगों ने इस घटना की निंदा की और इसे समाजिक सुरक्षा के लिए खतरा बताया जा रहा है पुलिस ने मामला दर्ज कर जाज शुरूगर्दी आरोपी के तलाश कर रही है इस घटना ने पूरे इलाके में डर का महल बना दिया और लोग अपने अपने सुरक्षा को लेकर काफी ज्यादा चिंतित है बाम अपर कॉंग्र्स की हूर का लगाया अरूप कुरुषेत्र में भारतिय किसान यूनियुन की नेदा गुरनाम सिंग चडूनी ने कॉंग्रस की हालिया हार के लिए पूर्व मुखिमंत्री भुपेंडर्दी सिंग हुढ़्डा को ओड़ा ठाया चडूनी ने कहा कि हुड़ का मुख्य कारण बना उने कहा कि यदि पार्टी को फिर से मस्बूत होना है तो उसे अपनी रणनीती में बदलाव लाना ही होगा और इस बयान ने प्रदेश में राजनीतिक हलचल पैदा करती यह देखना होगा कि कॉंगर्स पार्टी इस पर क्या प्रितिकरिया देती है संदेदा चानल देश रोजाना बेबाक सेच अमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें देश रोजाना के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नॉटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर करें अगर आप ये वीडियो फेस्बुक या इं ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें